Four year later. सैतालीस। हेलो, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का इस science mahal चैनल पर बहुत बहुत बधाई हो। मैं जानता हूं कि आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं। एक महत्वपूर्ण बात, जो भी दिक्कत लगेगा वीडियो पर कमेंट कीजिएगा, लेकिन डरने की कोई बात नहीं, आप सही जगह आए हैं। दोस्तों, इस चैनल पर साइंस, मैथ, जीके इत्यादि बताया जाता है, साथ ही केवल नोट्स बताए जाते हैं और वो भी एनसीईआरटी बुक से। ज्यादा जानकारी के लिए वीडियो के कमेंट में तीन बार एक ही चीज लिखकर भेजे, मैं आपका जवाब जरूर दूंगा। और दोस्तों, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इसी तरह साइंस, मैथ की वीडियो देखने के लिए समझें। तो चलिए वीडियो आज हम देख ही लेते हैं कि क्या सीखने वाले हैं। तो वीडियो शुरू हुआ, और हाँ, सब्सक्राइब करने से वीडियो आपके पास तुरंत पहुंचेगी।
नमस्कार दोस्तों, तो चलिए दोस्तों आज जो हमको जानना है वाष्पोत्सर्जन क्या होता है और क्या नहीं होता है, इसके विषय में आज जो हम फुल जानकारी लेने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वाष्पोत्सर्जन है वह क्या होता है इसके विषय में अब हम जान लेते हैं। तो आपको यह जो लिखा हुआ है दोस्तों, यह आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? तो मैं आशा करता हूं कि आपको यह दिख ही रहा होगा। तो चलिए इसको हम समझते हैं किस तरह से होता है। दोस्तों अगर हम वाष्पोत्सर्जन का अगर हम संधि विच्छेद करें तो दोस्तों एक तो होगा वाष्प प्लस दोस्तों हो जाएगा आपको उत्सर्जन। दोस्तों इस प्रकार से आपका संधि विच्छेद होगा, यानी दोस्तों वाष्प प्लस उत्सर्जन, यानी दोस्तों आपको वाष्पोत्सर्जन। तो दोस्तों वाष्प जो होता है वह क्या होता है, वाष्प जो होता है वह क्या होता है दोस्तों, जब आप घरों में देखते हैं, जब आप खाना बनती है तो उससे जो निकलने वाली जो होती है, क्या आप देखें जैसे खाना बनती है तो जब जब भाप वगैरह निकलता है ना, तो दोस्तों उसको बोलते हैं हम वाष्प, आप जानते ही होंगे। तो दोस्तों तो वाष्प जो है वह किससे निकला, तो दोस्तों उस वह जो वाष्प है आपको जल से निकला, तो जल से निकला, क्लियर, जल। तो दोस्तों आपको वाष्प इतना आया कि नहीं आया, तो जो वाष्प जो है जल से निकला। और दोस्तों उत्सर्जन कहने का मतलब होता है किसी पदार्थ को बिगना, कोई भी चीज़ जिसको निकाल कर बिग देना या मतलब हटा देना, तो दोस्तों वो होता है आपको उत्सर्जन, यानी दोस्तों छोड़ना, बस इतना समझिए क्या छोड़ना यानी बिगना। दोस्तों छोड़ना यानी दोस्तों जल को छोड़ना आपको कहलाता है वाष्पोत्सर्जन। आपको इतना आया कि नहीं आया, बस इतना समझ लीजिए कि जल को छोड़ना दोस्तों आपको कहलाएगा, यानी दोस्तों बिग देना, निकाल देना कहलाएगा वाष्पोत्सर्जन। तो दोस्तों कहाँ से निकाल कर बिग देना वाष्पोत्सर्जन कहलाएगा, तो दोस्तों आपके सामने हम कुछ चित्र के माध्यम से हम, हम आपको बताने का प्रयास करते हैं। तो चलिए हम आपको चित्र के माध्यम से समझाने का प्रयास करते हैं।
दोस्तों यह आपको दिख रहा है, यह जो चित्र है दोस्तों, यह आपको दोस्तों क्या कहा है दोस्तों, यह आपको पेड़ है दोस्तों, यानी दोस्तों एक पौधा है दोस्तों। कोई भी पेड़ पौधा है जिस पर क्या होता है कि कुछ जल होती है, तो उसका जो पत्ती पर का जो जल होता है तो वो जल क्या होता है कि जैसे जैसे हमारी तरह जो पेड़ पौधे होते हैं ना कि वह अपना खाना बनाते हैं, तो खाना जब बनाते हैं दोस्तों तो वो भी जल का उपयोग करते हैं। तो उनका जो शरीर में जो जल होता है वह जल जो होते हैं वो ज़्यादा जलों का उपयोग नहीं करते हैं। तो जो जल उनके शरीर जो जो उनके शरीरों में जो मतलब भागों में जो जल रहता है वह जल को वह क्या करते हैं कि बचाकर किसी अंग में रख देते हैं। तो दोस्तों उसको वातावरण में कभी कभी छोड़ देते हैं, तो वो आपको कहलाता है वाष्पोत्सर्जन। यानी दोस्तों हम ये कह सकते हैं कि पेड़ पौधे की पत्ती का जो पानी है वह वायुमंडल में जाना आपको कहलाता है दोस्तों वाष्पोत्सर्जन। आया या नहीं आया दोस्तों, बस इतना समझ लीजिए कि पेड़ पौधे का जो पत्ती पर सतह पर के जो पानी है दोस्तों वह वायुमंडल में दोस्तों जाना, यानी दोस्तों आसमान में जाना आपको कहलाता है वाष्पोत्सर्जन। क्लियर हुआ कि वाष्पोत्सर्जन किसे कहते हैं दोस्तों। जल यानी जल को दोस्तों ऊपर जाना भाप के रूप में दोस्तों आपको कहलाता है वाष्पोत्सर्जन। तो दोस्तों कहाँ के पानी जाना, तो दोस्तों आपको पेड़ पौधे पर का जो पानी है उसको आपको आसमान में जाना कहलाता है वाष्पोत्सर्जन। तो दोस्तों वाष्पोत्सर्जन का जो परिभाषा है आपके सामने ये है कि लिखा हुआ है दोस्तों कि जल की बूंदें पत्ते से जल वाष्प के रूप में दोस्तों, जल वाष्प यानी दोस्तों भाप के रूप में दोस्तों निकलती है, तो इस क्रिया को दोस्तों बोलते हैं वाष्पोत्सर्जन। यानी दोस्तों पेड़ पौधे पर जब सूर्य की किरणें दोस्तों पड़ती है तो वह उनका जो पत्ती होता है तो उनका जो जल है ना वह आसमान में दोस्तों मान लेते हैं यहाँ आपको पेड़ है। क्लियर दोस्तों, जब इस पर जैसे ही दोस्तों सूर्य की किरणें पड़ेगी तो सूर्य की जैसे ही दोस्तों किरणें पड़ेगी ना तो इसका जो पानी जो होगा ना दोस्तों, इसके अंग में जहाँ पानी होंगे वह वाष्प के रूप में दोस्तों आसमान में चले जाएंगे। तो दोस्तों पेड़ पौधे पर का जो पानी है वही ऊपर जाना आसमान में दोस्तों, यानी वायुमंडल में दोस्तों जल को जाना आपको कहलाता है वाष्पोत्सर्जन। क्लियर, तो दोस्तों ये होता है। तो आपके सामने ये है परिभाषा, आप चाहे तो इसको लिखकर आप अच्छे से समझ सकते हैं। और ये है आपकी नोट्स, आज के लिए इतना ही। तो वीडियो कैसी लगी लास्ट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए वीडियो समाप्त हुआ।